बिहार में बीजेपी के विधान पार्षद सदस्य सुनील कुमार सिंग की मंगलवार शाम करोनवाइरस की वजह से मौत हो गई है। करोन की वजह से राज में यह पहले किसी बड़े राजनेता की मौत हुई है। उनका पटना के एम्स में इलाज चल रहा था। एम्स के COVID-19 नोडल ओफिसर संजीव कुमार ने बताया है कि सुनील कुमार सिंग की करोनवाइरस की वजह से मौत हो गई है। वह शुगर और हाई प्रटेंशन से पीड थे और वेटिंग लेटर पर थे। और 13 जुलाई से अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था। सुनील कुमार सिंग निधन पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने गहरा दुख जताया है। उपमुखी मंत्री सुशील कुमार मोदी ने सुनील कुमार सिंग के निधन पर कहा कि उनकी मौद से बीजेपी परिवार और व्यक्तिगत तोर पर मैं मरमाहत हूँ। सुशील मोदी ने दिवंगत आत्मा की शान्ती वा शुभचिंत को, समर्थ को वा परिजनों को धैर्य प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना की। आपको बता दे की सुनील सिंग 66 साल के थे। उनके परिवार में पत्नी के अलावा टू बेटे और एक बेटी है। नियुस्टेस्क